अरे माँ पापा आप दोनों यहाँ वो भी ऐसी अचानक आने से पहले किसी को बताया भी नहीं हाँ बेटा तेरे पापा और मैं हरे द्वार गए थे यहाँ से घर जा रही थी तो सोचा घर जाते हुए तेरी ससुराल आ जाए इसी बहाने हम तुझे प्रसाद भी दे देंगे और तुझसे मिल भी लेंगे माई यह तो आपने बहुत अच्छा किया अब आप दोनों आही गए हो तो दो दिन रुक कर जाना बंटी भी आया था और बिना रुक के एक ही दिन में चला गया पर मैं आप दोनों को ऐसे नहीं जाने दूँगी अच्छा ठीक है बेटा अब तो इतना जिद कर ही रही है तो दो दिन हम रुक जाते हैं ठीक है पापा आप दोनों यहीं रुको मैं गेस्ट्रूम साफ करवा दीती हूँ और उससे पहले मैं आपके लिए कुछ खाने के लिए लिए कर आती हूँ नहा अपने माबाब को देख कर बहुत खुश थी अब नहा जल्दी से रसोई में जाती है और अपनी मा के फेवरेट वाइट सौस पास्ता बनाने लगती है यह देख आरती नहा से कहती है अरे निहा आज तुम बड़ी कुछ लग रही हो और इतनी जल्दी जल्दी यह वाइट पास्ता किस के लिए मना रही हो तुम्हें तो वाइट सौस पास्ता पसंद भी नहीं हाँ दीदी दर असल मेरे मा और पापा आए हैं वो दोनों दो दिन यहीं रुक कर जाएंगे बस इसलिए मैं ये सब उनके लिए ही कर रही हूँ पर निहा अभी कल ही तो तुम्हारा भाई गया है और आज तुम्हारी मा और पिता जी आ गए हाँ दीदी तो क्या हुआ मेरे माई के वाले यहां आते हैं तो आप इतनी परिशान क्यों हो जाती हैं मेरे माई के वाले आ रहे हैं और मुझे कोई परिशानी नहीं तो फिर आप क्यों ऐसे बोल रही है आर्ती का सवाल निहा को पसंद नहीं आता और वो मूँ बना कर पास्ता लेकर अपनी मा के पास जाती है जहाँ वो देखती है कि उसकी सास गीता उसकी मासे बाते कर रही है बहु तेरे माता पिता घर आये हैं और तूने मुझे बताया भी नहीं कम से कम मुझे बता तो देती मा जी आम दवाई खाकर आराम कर रही थी इसलिए मैंने आपको उठाना सही नहीं समझा पैसे मैं आप सब के लिए पाइस्ता लेकर आई हूँ चलिए खाना खा लेते हैं हाँ बहु पर बहु तेरे घर से कोई आता है तो एक बार मुझे पता दिया कर और समधन जी खाना शुरू कीजिए जबसे नेहा के माता पिता घर आय थे तब से वो अपने माता पिता की सेवा में ही लगी रहती है इसी तरह से दो दिन बीट जाते हैं और उसके माता पिता चले जाते हैं माता पिता को गए अभी एक दिन भी नहीं होता कि अचानक से नेहा के भहिया भावी आ जाते हैं अरे बेटा तुम दोनों यहाँ आज सुबह ही तो समधन और समधी जी गए थे सब ठीक तो है अंती जी, मा जी और पिता जी घर आ गए तो हम दोनों यहाँ आए हैं जब से नेहा शादी करके अपनी सुसुराल आई है वो तो अपने माएके का रास्ता ही भूल गई हम सबको निहा की बड़ी याद सताती है इसलिए हम दोनों अपनी प्यारी निहा से मिलने के लिए आ गए ये तो बहुत अच्छा किया भीटा जो आप दोनों यहां निहा बहु से मिलने आ गए हो अच्छा आप दोनों बैठों मैं बहु को बुला देती हूं इतना बोलकर गिता अपनी छोटी बहु को बलाती है अपने भईया-भावी को देख नियहा का मूँ बन जाता है तो वहीं दूसरी और गिता आरती के पास जाती है और जब आरती को पता चलता है कि अब उसकी देवरानी के माइके से उसके भईया-भावी आए है तो आरती अराम से बोल, अगर छोटी बहुने सुन लिया तो उसे बुरा लगेगा, माजी उसे क्या बुरा लगेगा, बुरा तो मुझे लग रहा है, मेरी शादी को दो साल हो गए और एक बार भी मेरी माई के वाले मुझे से मिले नहीं आए, और एक इसे देखो, शादी को दो महीने नहीं हुए कि इसके माई के वालों ने लाइन लगा दी यहां आने की मुझे तर समझ नहीं आ रहा मेरी भाबी यहां क्यों आई है अरे इतना ही घुमने का मन है इनका तो अपने माई की चली जाती न अरे निहा तुम्ही तो खुश हो न जाहिए कि तुमसे मिलने तुमारे भाईया भाबी आई है और तुम उल्टा नराज हो रही हो तीदी मेरी भाबी के आने से मुझे कोई खुशी नहीं है उल्टा मुझे दुख हो रहा है उनके आने से वो एक नमर की कामचूर है साफ सफाई नाम की चीज़ तो उनके अंदर है ही नहीं यहां मुझसे मिलने नहीं बस मुझे परिशान करने के लिए आई है और मेरी सासत अब आप सबको भी परिशान होना पड़े का नहा अपनी देवरानी और सास से बात करी रही होती है कि तब भी वहां नहा की भावी आती है और दोनों देवरानी जिठानी से कहती है नहा मैं और तुम्हारे भाईया बहुत धग गए हैं तरह कमरे में आकर हमारी पैर दबा दो और आरती तुम हम दोनों के लिए ग्रीन टी बना देना, दरअसल हम दोनों डाइट पर है। अहां क्यों नहीं, आदोनों चलिए मैं अभी आपको ग्रीन टी लाकर देती हूँ, नेहा तुमारी भाबी आई हैं, जाओ सेवा करो उनकी। इस तरह नेहा की भाबी आते ही नेहा से उसका कैमरा चीन लेती हैं, और अग्वी सुबा उठकर गंदे कपड़े बातरूम में फेक देती हैं, और बिना नहाए धोई रसुई में जाकर अपने लिए चाय बनाती हैं, और फ्रिज खुला छोड़ देती हैं, यहां तक कि ने और नहा रसुई में आती हैं, तो वो रसुई की बुरी हालत देख के बौकला जाती हैं, यह भगवान यह सब क्या है, इन्हें एसी में सोने की आदत हैं, और इन्हें इतना नहीं पता कि फ्रिज से समाल लेने के बाद फ्रिज बंद करना होता है, और गैस भी सही से बंद नहीं किया, रसुई कितना गंदा कर रखा है इन्होंने, निया तुम सही कहती थी, तुम्हारे भावी के अंदर जरा भी सफाई नहीं है, दीदी, मैं आपको क्या ही बताओ, इन्होंने मेरी नाक में दम करके रखा है, पता नहीं यह कब यहां से जाएंगी, मैं तो परिश हैं, आखिर आप इस घर की महवान है, आपकी बाती सर आखो पर, नहा अपनी भावी के लिए आलू का पराठा बना कर ले जाती है, जहां आलू का पराठा देख, नहा के भाईया सभी घरवालों से कहते हैं, अरे इन सब की क्या जरूरत थी, वैसे अब हमें यहां से चलना चाहिए, मैं तीन दिनों से यहीं पर हूँ, मेरा ओफिस का काम छूट रहा है, पर वो तो नहा के भावी के जिद थी, इसलिए मैं यहां रोख गया, वरना मुझे नहीं लगता कि हमें अपनी बेहन के सासराल में इतने दिन रोखना चाहिए था, भाईया ऐसे क्यों बोल र रहे हैं और आप लोगों ने हमें कुछ दिया भी नहीं, हमारे यहां तो कोई भी मिमान घर आता है, तो हम उन्हें पैसी और कपड़े दे के विदा करते हैं, पर आप लोगों की भी कोई गलती नहीं है, अब हम जाहिए इतने अचानक से रहे हैं, चलिए जी, वन्ना आपक इक टेन पर खड़े है, यहां से हमें समझी नहीं आ रहा, कौन सी गली में आना है, आखिर तेरा खर कौन सी गली में है, हमें किसी को ले ने के लिए भीजते, वह जी, अब आप यहां क्यों आ रही है, आरे मैं अपनी प्यारी भतीजी से मिलने आ रही हूँ, क्या अब मैं आपने नेहा से मिलने उसके ससराल भी नहीं आ सकती हाँ बौजी क्यों नहीं आप बिलकुल मुझसे मिलने आ सकती हैं पर अफसोस अभी यहाँ आपके आने से कोई फायदा नहीं दरशक अतुल जी का प्रोमोशन हो गया है और उन्हें देहरादून शिफ्ट कर दिया गया है इसलिए मुझे अभी आदे घंटे में अतुल जी के साथ देहरादून के लिए निकलना पड़ रहा है कोई बात नहीं नहा आदा घंटा तो अभी है ना मेरे लिए आदा घंटा भी बहुत है मैं इस आदे घंटे में ही तुछ से मिलनूंगी वैसे मैं तेरी गली में आ अब जल्दी से आकर दर्वाजा खोल दे बस मैं पहाज गई तेरे घर पर इतना बोलकर नहा की बुआ फोन रख देती है और जब नहा दर्वाजा खोलती है तो वो अपनी बुआ को देखकर एक बार फिर से परिशान हो जाती है और बड़ी मुश्किनों से अपनी बुआ क चाए नाश्ता दे कर उन्हें घर से बाहर भीजती है और तभी गेता के फोन पर नहा की मौसी जी का फोन आता है नहा बहो तेरी मौसी जी का फोन आ रहा है लगता है अब ये भी यहा आने की सोच रही है मा जी फोन करतीजी और अभी स्टेटस डाल दीजी कि हम सब आउट महमान नेहा के कहने पर गीता आरती और नेहा सभी अपने WhatsApp पर स्टेटस लगा लेते हैं और अब किसी के भी फोन पर नेहा के माई के वालों का फोन आता तो वो लोग उनकी कॉल का जवाब नहीं देते और इस तरह आरती और नेहा अपने घर आए बिन बुलाई महमानों से छुटकारा पाते हैं आशा है ये कहानी आपको पसंद आई होगी तो इस कहानी को दस में से आप कितने नमबर देंगे कमेंट करके जरूर बताईएगा